बहुजन समाज पार्टी की प्रमुक मायवती ने मंगलवार को मौब लीचिंग के मुद्दे पर केंद्र की मोधी सरकार तथा भारतिय जनता पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा कि बीजेपी देश का महल बिगाड रही है यूपी की पुरमुक मंतरी ने देश में मौब लीचिंग की बढ़ती घटनाओं के लिए सीधे तोर पर बीजेपी और उनके कारेकरताओं को जिम्यदार ठहराया उन्होंने अलवर घटना की निंदा करते हुए कहा कि बीजेपी सरकार इस पर कोई कारवाई नहीं करेगी दर्वी हिंसक भीर दुआरा देश में आए दिन निर्दोस लोगों की हत्या करने की खुली छूट देकर अपने देश में लोक तंत्र वे कानून के राज को अब भीर तंत्र में बदल कर लोगों के जान माल को अति सस्ता वे अति आ सुरक्षित करने के अविशाब के लिए बीजेपी की वर्तमान केंद्र वे खास कर बीजेपी शाशित राजे सरकारों को देश के इतिहास में हमेशा उनके काले कारनावों के लिए याद किया जाएगा वैसे भी देश के विशेश कर दलितों आदिवासियों वे अन्य पिष्णे वर्गों आदी के लोगों पर आई दिन हो रहे घोर जातिवादी अत्याचार अन्याय अत्याचार शोशन वै हर स्टर पर उनके साथ किये जारे भेद भाव वै ना इंसाफिक करते रहने आदी के काले कारनामों का काला धबा तो इन जैसी जातिवादी वै संप्रदाए मानसिक्ता रखने वाले लोगों पर तो पहले से ही लगा है साथ ही आगामी चुनाव का जिक्र करते हुए मायावती ने कहा कि हाल के दिनों में महा गटवंधन को लेकर जिस तरह की चर्चाएं हो रही हैं खास तोर पर जो कॉंग्रेस नेता मध्य प्रदेश राजस्थान और 36 गड़ में बीएसपी के साथ गटवंधन को लेकर बयान दे रहे हैं वो इसे बंद करें वो गटवंधन का हिस्सा तभी बनेंगी जब उनकी पार्टी को सम्मान जनक भागिदारी दी जाएगी बीएसपी गड़ बंदन करके चुनाव किसी भी पार्टी के साथ तभी लड़ेगी जब हमारी पार्टी को गड़ बंदन में सम्मान जनक सीटे मिलेंगी और जहां तक कांग्रेस के कुछनेता जो मीडिया में बीएसपी के साथ खास कर मध्य परदेश रादिस्तान वे 36 गड़ विधान सभाग के चुनावों के समद में गड़ बंदन को लेकर आई दिन अपनी किसम किसम की परतिकरियाएं दे रहे हैं तो उनको हमारी पार्टी का ये सपस्ट कहना है कि बीएसपी इन परदेशों में भी कांग्रेस पार्टी के साथ तभी गड़ बंदन करके चुनाव लड़ेगी जब हमारी पार्टी को या सम्माद जनक सीटे मिलेंगी मायवती ने इस बात के भी संकेत दिये कि बीएसपी इस साल के अंत में होने वाले राजस्थान मध्यपदेश और 36 गड़ चुनाव में अकेले दम पर सभी सीटों पर चुनाव लड़ने की पूरी तयारी कर रही है कर रही है